नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हमारी पुस्तक अवनी का पहला पाठ Matrabhumi. बच्चों, इस कविता के रचयिता ने यहाँ पर कविता में भारत की भौगोलिक जो विशेषताएं हैं उसका उल्लेख किया है। विभिन्न महापुरुषों के माध्यम से हम, हमें जो प्रेरणा मिली है उसके बारे में यहाँ बताया गया है। कवि ने अपनी जन्मभूमि, कर्मभूमि भारत को बहुत से अलंकारों से नवाजा है, मतलब बहुत से विशेषताओं से उसे यहाँ पर सजाया है। तो बच्चों शुरू करते हैं पाठ। ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है, नीचे पखार पगदल नित सिंधु झूमता है। गंगा पवित्र यमुना नदियां लहर रही हैं, पल पल नई छटाएं पग पग छहर रही हैं। वह पुण्य भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी, वह Matrabhumi मेरी। क्या कह रहे हैं इसमें कि हमारे भारत देश की सबसे पहली जो विशेषता वो ये है कि इसके उत्तर में हिमालय पर्वत, सबसे ऊंचा पर्वत जो है वो खड़ा हुआ है, जो ऐसा लगता है जैसे आकाश की ऊंचाइयों को चूम रहा है। ये हिमालय पर्वत हमारे देश की सबसे पहली विशेषता है, जो हमारे देश की खूबसूरती को तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ दुश्मन राष्ट्रों से हमारी रक्षा भी करता है। और उसके नीचे पखार पग तल नित सिंधु झूमता है। नित सिंधु मतलब, और उसके नीचे यानी भारतवर्ष के जो सबसे नीचे है वहाँ पर समुद्र हमारे भारतवर्ष के ऐसा लगता है जैसे पखार पग, उसके पग यानी पैरों को पखार रहा है, अपने पानी से उसके चरणों को छू रहा है, साफ कर रहा है, धो रहा है। यानी कि हमारी भारत भूमि के ऊपर मस्तक पर तो हिमालय सुशोभित होता है और उसके पैरों में नीचे यानी एक समुद्र है, जो समुद्र उसके चरणों को पखारता है। और साथ ही साथ क्या है, गंगा पवित्र यमुना नदियां लहर रही हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारी नदियां हैं जिनमें गंगा और यमुना सबसे पवित्र नदियां हैं, जो लहरा लहरा कर यहाँ से वहाँ, एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलती रहती हैं और हमारे देश की हरियाली को बढ़ाती हैं, सुख संपदा को समृद्ध करती है। साथ ही साथ उससे क्या होता है, पल पल नई छटाएं पग पग छहर रही हैं कि गंगा यमुना नदियों का पानी जहाँ जहाँ जाता है उससे उसकी नई छटाएं बिख जाती हैं, यानी खूबसूरती बढ़ जाती है, सुंदरता बढ़ जाती है। और पग पग पर, स्थान स्थान पर वो खूबसूरती हमें दिखाई देती है, छहरती है, लहराती है वह खूबसूरती। तो क्या है मेरी पुण्य भूमि? ऐसी यह मेरी पुण्य भूमि है, सबसे पवित्र भूमि है इस संसार में। यह मेरी जन्मभूमि है, मैंने यहाँ पर जन्म लिया है। यह स्वर्ण भूमि है। ये धरती की जो रेत है, जो मिट्टी है, वो सोने के समान आभा लिए हुए है, इसलिए यह स्वर्ण भूमि है। यह मेरी Matrabhumi है। यानी भारतवर्ष जहाँ पर हम रहते हैं यहाँ की धरती को हम माता के समान मानते हैं। इसलिए कवि कह रहा है कि यह सबसे पवित्र भूमि है मेरी, यहाँ पर मैंने जन्म लिया है, इसलिए ये मेरी जन्मभूमि है। यहाँ की जो रेत है, रेतीले रेगिस्तानों के कारण ऐसा लगता है जैसे स्वर्णमयी आभा बिखेर रही हो, इसलिए ये स्वर्ण भूमि है और ये मेरी मातृभूमि है। आगे क्या कह रहे हैं? झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में चिड़िया चहक रही हो मस्त झाड़ियों में। अमराइयाँ घनी है, कोयल पुकारती है, बहती मलय पवन है, तन मन संवारती है। यह धर्म भूमि मेरी, वह कर्म भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। कवि क्या कह रहा है कि यहाँ पर अनेक पहाड़ हैं, खूबसूरत, सुंदर, जिसमें से झरझर झरने बहते रहते हैं, उसकी खूबसूरती को बढ़ाते रहते हैं। इतनी ज़्यादा वन संपदा है यहाँ पर कि ढेर सारी झाड़ियों में अलग अलग प्रकार की चिड़ियाएँ जो हैं मस्ती से, स्वच्छंदता से चहक रही हैं, अपनी आवाज़ में कूक रही हैं, अपने कलरव से जो शोर मचा रही हैं, वो शोर हमें बहुत भाता है। यानी चिड़ियों की चहचहाहट चारों तरफ़ सुनाई देती है। एक तरफ़ क्या है? अमराइयाँ घनी है, कोयल पुकारती है और घने आम के क्या है, जंगल है। अमराइयाँ मतलब जहाँ पर खूब सारे आम के पेड़ होते हैं ना बच्चों, उसे अमराइयाँ कहते हैं। यानी आम के ढेर सारे बड़े बड़े वन हैं जिनमें कोयल की आवाज़ हमें सुनाई देती है। ऐसा लगता है जैसे वो कोयल हमें पुकार रही हो। कोयल कूकती है तो लगता है कि अपने साथ मीठी आवाज़ में कूकने के लिए वो भी हमें बुला रही है। बहती मलय पवन है, तन मन संवारती। मलय का मतलब बच्चों एक मलय पर्वत है जो दक्षिण दिशा में है। इस पर्वत पर चंदन के बहुत सारे वृक्ष हैं, यानी चंदन के जो जंगल हैं वो इस मलय पर्वत पर ही हैं। तो यहाँ से आने वाली जो हवाएँ होती हैं वो बहुत सुगंधित होती हैं। तो क्या कह रहे हैं, बहती मलय पवन है तन मन संवारती है, कि जब मलय पर्वत से हवा बहती हुई यहाँ पर आती है तो उसकी इतनी सारी सुगंधित जो हवा है हमारे शरीर में रच बस जाती है और हमारे तन मन को ठंडक पहुंचाती है, संवारती है। ऐसी मेरी ये धर्म भूमि है। हमारा भारत देश जो है वो धर्म की दृष्टि से भी बहुत पवित्र है। हमारे यहाँ पर जैन, हिंदू, बौद्ध, सिख, ईसाई सभी धर्मों का आदर किया जाता है। इसलिए मेरी यह धर्म भूमि है, ये मेरी कर्म भूमि है। यहाँ पर मुझे अपने कर्मों को संवारते हुए आगे बढ़ते चले जाना है। मैंने यहाँ पर जन्म लिया है इसलिए मेरी कर्म भूमि भी यही है। मैंने जन्म लिया है इसलिए मेरी ये जन्मभूमि है और मेरी मातृभूमि भी यही है। आगे कह रहे हैं कवि, जन्मे जहाँ थे रघुपति, जन्मी जहाँ थी सीता, श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया, जग को दया दिखाई, जग को दिया दिखाया। वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी, वह जन्म भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। कितनी अच्छी बात कही है साथियों इस कविता में कवि ने। वो कह रहे हैं कि जन्मे थे जहाँ रघुपति, इतनी पावन भूमि है मेरे भारतवर्ष की कि जहाँ पर आदर्श पुरुषोत्तम श्री राम ने जन्म लिया था, जहाँ पर उनकी पत्नी सीता ने जन्म लिया था, जो कितनी विनम्र थी, जिन्होंने अपने पति धर्म को निभाने के लिए पूरे संसार को छोड़ दिया था और चौदह वर्ष उनके साथ साथ वनवास में भटकी थी। ऐसी पावन भूमि है मेरे भारत देश की, जहाँ पर श्री कृष्ण ने जन्म लिया था। अपनी मधुर बंसी की राग हमें सुनाई थी और साथ ही साथ हमें गीता का संदेश भी दिया, जो आज भी समस्त संसार में सुना जाता है और सुनाया जाता है। गीता का यह संदेश बच्चों हमारे कर्म पथ को रास्ता दिखाता है। फिर क्या कह रहे हैं, यहाँ पर गौतम बुद्ध ने जन्म लिया था, जिससे हमारे देश का सुयश, हमारे देश की प्रशंसा जो है सारे संसार में होने लगी। इन्होंने हमें दया करना सिखाया। बच्चों, गौतम बुद्ध की एक कहानी आपने सुनी भी होगी ना, अंगुलीमाल वाली, जिसने इतने बड़े डाकू को सही रास्ते पर लेकर के आ गए, तो उन्होंने हमारे संसार को कितना अच्छा मार्ग दिखाया होगा, जिन्होंने हमें दया दिखाई, जिन्होंने हमें दिया दिखाया, मतलब प्रकाश का मार्ग दिखाया, जिन्होंने हमें ज्ञान का रास्ता दिखाया। ऐसी यह युद्ध भूमि मेरी है, मतलब मैं अपने राष्ट्र के लिए, अपने राष्ट्र की रक्षा के लिए अगर मुझे दुश्मन राष्ट्रों से युद्ध भी करना पड़े तो भी मैं करूंगा, इसलिए ये मेरी युद्ध भूमि है। यह बुद्ध भूमि है, ये ऐसी भूमि है जहां पर ज्ञान के सागर महात्मा बुद्ध ने जन्म लिया था, जिन्होंने हमें सत्य अहिंसा का पाठ पढ़ाया था। यह मेरी जन्मभूमि है, यह मेरी मातृभूमि है। बच्चों, इस कविता के माध्यम से हमने भारत की भौगोलिक स्थिति के बारे में तो जाना ही जाना, साथ ही हमारे यहाँ की वन संपदा, हमारे यहाँ की संस्कृति, हमारे यहाँ के महापुरुषों के बारे में भी कवि ने हमें इस कविता में बताया है।